400 सीटों के लगबग चुनाव हो गया, करनी से ना कहा है, करनी से ना आपने समाज के साथ है, चाहे वो जिसी दल से खड़े हो और सोबागे से इस बार चाहे कॉंग्रेस हो, चाहे वीजेपी, चाहे गटपंदद हो, चाहे जतादल, चाहे गुतादल, हर उस पार्टी से समाज के लगबग 168 सीटों पर प्रत्यासी चुनाव में हैं, हम हर उस व्यक्ति के जो समाज का है, हम हर उस व्यक्ति के साथ में हैं, राजिस्तान और राजिस्तान के अलावा पूरे देश की बात करें, तो अब जो इस्तिती निकल के आ रही है, वो ऐसा मैसूस हो रहा है, जिसे एंडिये की सीधी सीधी पैजोरिटी नहीं बन पा रही है, अभी गली मोदी जी से समंधित कुछ मीडिया वाले लोगों ने अपना सर्वे दिया, कि सायद 220 या 230 पर अगर एंडिये अटक जाती है, तो कौन, और प्रमुकता से नाम उबरा राजनात सीगों दितिन ग सक्षकार हूँ, कि अगर ऐसी कोई इस्तिती बनती है, तो राजपी प्रदेश है ना, नहीं बात, राजिस्तान की प्रदेश की आधाई चुनाव बुरे हो गए, आधे चुनाव में किसको कितनी आ रही है मुझे इसका बता देंगे, पर हम अब व्यक्तिकत तोर पर कुछ कुछ लोगों का समर्थन कर रहे हैं और किभी लोगों के खिलाफ में रहना चाहरे हैं जैपूर शहर, जैपूर रूरल, हम भातिया जट्दा पार्टी के उमीद्वारा के साथ हैं, तो हम अलवर में कॉंग्रेस के साथ हुई हैं, हम करनल बादुएंदर के साथ हुई हैं, के साफ भी हैं हम कॉंग्रेस के गुपाल सिंग जी के साथ भी थे तो गजिंदर सिंच हैं भी हमें कोई तक्लीव नहीं अब कनी से लाजस्तान में है प्रदेश की उन बाकी बंची 12 सीटί पर अपनी ताकत मैसूस कराने का प्रयास कर रही है कि करेगी आज जैसा मैंने जो तीन चुनाव बचे हुए हैं उसमें इस्तिती इसमज कर दी जैपोट शहर जैपोट रूडल हम बीजेपी के साथ और अलवर हम कॉंग्रिस के साथ एक्ट पर जिन लोगों ने जाती है वह मै पूर्पूर के सांसदों के हम खिलाफ रहेंगे क्योंकि उसी आंदोलन के तहत यह जो तथाकतित अनारक्षित वर्ग है उसके आरक्षण की व्यवस्ता बनी है मोदी जी ने दी मैं नहीं मानता समाज ने ली मैं यह ऐसा मानता हूँ करनी सेना ने वोट की चोट देकर यह तथाकतित सवर्णों के आरक्षण के तस्वर्थिषण की एक जो जो रुकावट थी आर्थिक शब्द उस पर यह आरक्षण की व्यवस्ता बन गई और मैं चाहता हूँ पूरी देश में यह आर्थिक आदार पर आरक्षण की व्यवस्ता बन जाए बाकि की सीटें चाहे वो शीकर जुन-जुनों चुरू हो हम चाह रहे हैं जो आरेलपी और आरेलपी से समंदित या उसके समर्थित जो उमीद्वार हैं जो भारती जंता पार्टी से हड़े हैं उन सब को आराया जाए और जहां तक नागोर का मामला है जो खुद मेरा जिला है हमारे पुर्व प उस जिल्य के बारे में चर्चा ऐसी है कि टायर को इस बार पंचर करेंगे टायर को बोडेंगे टायर को जलाएंगे चार तारिक को हर बार मातिश्वरी के आशिरवात से हम अंतिम दिन कालवी में एक पंचायत बुलाते हैं जो अंतिम दिन इस बार है चार तारिक कालवी मे बैट सर उस बारे में भी गहन मंत्शन करके अगले तीन दिन तक वहाँ पर अपने आजमी दोड़ रहे हैं और बीजीपी वाला बीजीपी की बात कर रहा है और राजपुर्ट समाज कुछ और देख रहा है साहिद कालवी और कंडी सेना को देख रहा है चार तारी को हम बैठकर कालवी में तैक कर लेंगे जो मानस है अभी जो इतने दिन तक हम किसी के साथ नहीं दोड रहेते राजपुद के लवा अब जो मानस है वो ऐसा लगता है कि जैसे टायर को जलाएंगे चार तारी को कालवी पंचायत में हम नागोर के लिए तैकरेगे कल के दिन और भी जो राजपुद समाज के व्यक्ति है उत्तरपदेश के चुड़ाओं में भागेदारी करने के लिए मैं कल उत्तरपदेश जा रहा हूं और फिर अगले एक दो दिन के अंदर वापस राजयत्थान में आकर राजयस्थान के बारे में जिसको भी जहां जरूरत हो उस हिसाब से हम अपकी कारवाई को आगे बढ़ाने की कुछ कि चार तारी को बैठके तै करेंगे मैंने बता है न हमारे पूर व्रदेश शांपरताब सिंग हमारे अज्यक्स वर्तमान में वह वहां पर मौजूद है आज ही पहुँचे हैं सभी लोग और लगता है जैसे टायर को पंचर करेंगे टायर को जलाएंगे टायर को तो और सबसे बड़ी बात जिस तरह से नागोर में एक विप्री तिस्तिती अभी राजितर सिक्टी राठोड वहां गए थे एक नहीं गए नहीं थे पैनल चैनल डिसकेशन पे न्यूज एटीन के कारिकरम में हम मौजूद थे और उनका 25 की 25 सीट भारती जन्ता-पार्टी चौबीस आजसकती है पर एक तो कहीं और जाएगी और एक जहां कहीं और जाएगी वह भारती जन्ता-पार्टी हैक नहीं है वह फिर उसी चैटल पर एक डिसकेशन पर कल शाम को बहुत चिंताव्यक्त करी जारी थी कि वह किसके साथ जाएंगे यह किसी के पर आत्में भी वो नागोर की सीट के जो MP अगर टायर वाले जीत गए तो वो किसके साथ जाएंगे इसका अभी तक कोई पता ही नहीं है पर समाज अभी बूला नहीं है सामराव को और सामराव को भूल गया हो थोड़ा लेट हो तो तालवी साब को दी गई गालिया तो अभी तक बिल्कुल नहीं बुला है जिवन नाम बुदारा के बारे में और अभी सिक्डर में तो डोली लूट के ले गए इसलिए लाइन कभी तो आपके इंडिये रफूर्ण की आ रहा है ऐसा ऐसा मैंने एबी पी आज तक और जूज एटीन के सर्वे में देखा है मैं मेरी तरफ से बाते नह कि सर्वे में अब क्लियर कट मैजुरेटी नहीं आ रही है नहीं आ रही है तो एजे राजपूर्ण करनी से ना के सस्थाप़ के तोर पर मैं तो चाऊंगा कि राजपूर्ण मंत्री बोड़े हैं दो कौन हो राजपुतिंगा? बहते हैं, मैं ही हो जाओंगा. मैं इतना बुरा हूँ? बॉरा हूँ क्या? और इसके लिए हमारी दाय है, कल मैं हो लखनाओ मैं, कल मैं चार सीटों पर प्रचार करने के लिए जा रहा हूँ. चारों ज़रूरी नहीं है के कोहाँ बीजेपी की ह साथ थे हैं और रहेंगे और राजपूत हित्तों के लिए जो कुछ भी निड़ने लेना पड़ सकता है वो हम लेकर एक बार फिर एक बार मजबूती से कर्णी माता को याद करेंगे सी राजपूत कर्णी सेना की चर्चा अब से अगले डेर सो सीटों पर फेस्बुक लाइव कि ये एक भी बाद्यम है आज प्रेस कॉंसर नहीं हो सकती क्योंगी प्रधान मंत्री जी आएवे थे तल इसलिए नहीं हो पाई कि देर रधाहुल जी आएवे थे श्वागत है और श्वागत से मुझे कांग्रेस और बीजेपी दोनों का नहीं आशिरुआत प्राप्त है राश्वी इस्तर के सबसे बड़े देताओं का और जब ये चर्चा अकभार के माद्यम से चली जैसे आज ही अभी टाइंस नावाले यहाँ पर मौझूद थे कि कर्णी सेना का क्या स्टेंड है अब 400 सिटें पूरी होने के बाद अगली 1500 सिटों के लिए हम हमारा स्टेंड लेने वाले हैं अकभारों के माद्यम से जो साइद कल या पर्सों में में मीडिया से मुखादिब होंगा क्योंगा आज तो संभव नहीं हो पाया कल लखनवाली प्रेस कॉन्फेंस में हम हमारा स्टेंड क्लियर करेंगे और ये चीज़ को कि हम राजपूत के साथ हैं और अ आया है कम से कम मेरे लिए तो पर तो भी ये आजकल बहुत जरूरी है और मजबूरी भी पर इस पर जिस तरह से अनकल आरोब प्रत्यारोब लगते हैं उससे दुखी भी रहता हूं और इसलिए सोचल मीडिया को कभी-कभी अंसोचल भी समझने का कभी दिमाग में आता है कि ये अंसोचल भी उतना ही है जिसको कुछ नहीं करना है वो सोचल मीडिया पर इदारता रहता है मेरे पर प्रेस वालों की बड़ी विशेश क्रपा है और इस चीज को लेकर जब हम आगे चाप्चा करेंगे तो मैं चाहूंगा इसकी उपस्तिती पूरी मजबूती से हो इसक कि मेरा ये काम नहीं है फेस्बूक और वाटसप पर बहुत उल्टी सीदी में मीडिया के माज़म से और गाडियों के माज़म से आप लोगों भी बीच में मुखातिक होंगा हर उस सीट पर जो ये बारा सीटें बची हैं हम चाहेंगे हमारी इस्तितिया हमारी उपस्तिती उस मजबूती से के हो के जो हम चाहें वही राजित्थान के जनता की आवाज बचाएं और जनता की आवाज जो हो वही करनी से ना कह सके इसके लिए आज आपसे मुखातिक हूट सबसे जो लोग भी आज जुड़ चुके हैं बात को आगे बढ़ाने का प्रयास करें और होंगे ख्लाब में हम दो राजभूतों के साथ हैं । is नागोर की बात काल वी में पचायत है चाहता हुकiva के साथ मैं आप